गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं Mrs N Smith Lalbagh girls inter college से सब्जेक्ट Civics क्लास टेंथ के बच्चों के लिए यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है बच्चों। आज हम आपके सामने कुछ महत्वपूर्ण शब्दावली डिस्कस करेंगे, आप उनको ध्यान से सुनिएगा। आइए देखते हैं। पहला है हमारा युक्तिपरक। एक ऐसा फैसला ऐसा फैसला जिसमें विवेक कर आधार पर हानि लाभ का हिसाब लगाकर फैसला किया जाता है, युक्तिपरक कहलाता है। क्या कहलाता है? युक्तिपरक कहलाता है। यह लाभकर परिणामों पर जोर देता है। दूसरा है हमारा केंद्रीय सरकार यानी सेंट्रल गवर्नमेंट। पूरे देश के लिए बनने वाली एक सामान्य सरकार को केंद्र सरकार या संघ सरकार भी कहते हैं। तीसरा है हमारा नियंत्रण और संतुलन की व्यवस्था। ऐसी लोकतांत्रिक व्यवस्था जिसमें न्यायपालिका की नियुक्ति कार्यपालिका करती है, पर न्यायपालिका ही कार्यपालिका पर और विधायिका द्वारा बनाए गए कानूनों पर अंकुश रखती है। इस व्यवस्था को नियंत्रण और संतुलन की व्यवस्था भी कहते हैं। नेक्स्ट है तीसरा हमारा हित समूह। ऐसे लोगों का समूह जिनके हित एक ऐसे होते हैं, हित समूह कहलाते हैं। ऐसे लोगों का समूह जिनके हित एक जैसे होते हैं, हित समूह कहलाते हैं, जैसे मजदूर संगठन और किसानों का संगठन। फिर है हमारा दबाव समूह। जब विभिन्न आर्थिक हितों के संगठन अपने हितों की पूर्ति के लिए सरकार पर दबाव डालते हैं तो ये हित समूह दबाव समूह कहलाते हैं। अपने हित में सार्वजनिक नीतियों को प्रभावित करने की चेष्टा करते हैं। क्षितिज वितरण। क्षितिज वितरण किसे कहते हैं? शासन के विभिन्न अंग जैसे विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका के बीच जो सत्ता का बंटवारा होता है उसे हम क्या कहते हैं? सत्ता क्षितिज वितरण कहते हैं। अब लास्ट पॉइंट है हमारा लोकतंत्र। एक ऐसी शासन व्यवस्था जिसमें केंद्र, जिसके केंद्र में लोगों को अर्थात लोगों के द्वारा बनाई सरकार जो लोगों के हित के लिए काम करेगी तथा लोगों की इच्छा इच्छा तक ही बनी रहेगी, उसे क्या कहते हैं? लोकतंत्र कहते हैं। बच्चों, आज हम आपको इतना ही बताएंगे। Thank you so much बच्चों।